हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लेसन नंबर वन शुरू करने वाले हैं हमारी इंग्लिश रीडर बुक का, जिसका नाम है battle hymn of the jawans, यानी कि युद्ध में जो गाया जाने वाला गीत है या आप कह लीजिए मंत्र है जवानों का, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। ये छोटी सी कविता है, ठीक है। तो शुरू करते हैं। मार्च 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 मार्च, कि चलो चलो चलो। The sky is our triumphal arch, और स्काई जो है हमारा, यानी कि जो आसमान है वो हमारा एक जीत का एक सुनहरा उद्देश्य पूरा करने की एक ताकत देता है। No foolish error blurs or blinds our military plans or charts, कोई भी हमारे अंदर, हमारे प्लान के अंदर, यानी कि हमारी जो योजनाएँ हैं हमारे देश को बचाने के लेकर, हमारे उसमें कोई त्रुटि यानी कि कोई भी खा, खामी नहीं है। हमने सब कुछ जांच पड़ताल लिया है, सब बढ़िया है। आवर मिलिट्री प्लान्स और charts, we bear no malice in our minds, ठीक है। तो कि हमारे मन में किसी के प्रति भी कोई मैलिस क्या होती है, घृणा की भावना या नफरत की भावना नहीं है। बस ये सब हम अपने देश के लिए करना चाहते हैं। We brook no hatred in our hearts, हमारे अंदर किसी के लिए भी दुर्भावना नहीं है। See we fly our nation's flag, देखो हम अपने देश का झंडा जो है लहरा रहे हैं। विदाउट एनी बोस्ट और ब्रैग, बिना किसी फालतू की बकवास के और बिना किसी तिकड़मबाजी के, ठीक है, बिना किसी के हाँ हम तो ये हैं हम तो वो हैं, इसके सिर्फ हम अपना झंडा फहरा रहे हैं। Morning splendour comes to greet it, और इसकी जो, इसका जो सम्मान करने के लिए सुबह की किरणें भी इस पे पड़ती हैं, सूरज भी आता है इसकी, इसका सम्मान करने के लिए अपनी किरणें इस पे छोड़ता है, ठीक है। Liberation comes to meet it, और लिबरेशन क्या होती है, बिल्कुल स्वतंत्र भावना, जहाँ पे सबको हर चीज़ की आज़ादी है, सब तरह से अच्छे से जीने की आज़ादी है, अपने विचारों का अभिव्यक्त करने की आज़ादी है। वहाँ पे ये सभी थॉट उससे मिलने के लिए आते हैं, ये सभी विचार इस झंडे से मिलने के लिए आते हैं। लो इट्स ऑलरेडी फ्लाइंग, ये देखो ये बिल्कुल फहरा रहा है अपने आप ही। To the darkest cloud replying, बिल्कुल किसी घने बादलों को भी ये जवाब दे रहा है कि हम किसी से नहीं डरते हैं। एवरी बैटल ब्लास्ट डिफाइंग, और हर जो जंग है जो हम हमें लड़नी पड़ेगी वो हम जीतेंगे किसी भी कीमत पे। We shall wave it, we shall save it, हमें इसे लहराते रहना है, हमें इसे बचा के रखना है, इसका सम्मान बचा के रखना है। We shall save it from dishonour even if it comes to dying, और हम इसके सम्मान की हमेशा रक्षा करेंगे, हर उस मोमेंट पे, हर उस क्षण पे इसकी रक्षा करेंगे जहाँ पे हमें लगेगा कि हमारी जान भी देनी पड़ेगी, तब भी हमें कोई इस चीज़ का दुख नहीं होगा, मैलिस नहीं होगा, कोई भी गड़बड़ कोई भी सेकंड थॉट हमारे अंदर नहीं आएँगे, यानी कि हमें सोचना नहीं पड़ेगा और हम इसके लिए जान देने को भी तैयार है इसके सम्मान के लिए। ठीक है, अगले पेज पे चलते हैं। March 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 the sky is our triumphal arch. चलो आगे बढ़ते रहो, जो आकाश है हमारी जीत का प्रमाण है। We are upholders of the truth, हम सत्य के रखवाले हैं। We are prepared for sacrifice, हम अपने त्याग के लिए भी तैयार हैं, बिल्कुल। Prepare to sacrifice our youth, हम हम अपनी जवानी भी कुर्बान करने के लिए तैयार हैं अपने देश पे, अपने इस झंडे पे। For freedom sake as freedom's price, और ये सब किस लिए? आज़ादी के लिए, आज़ादी के लिए। और यही हमारी नज़र में जो है कीमत है आज़ादी की, कि हाँ अगर कभी भी ऐसा वक्त आ जाए जब हमें हमें अपनी आज़ादी बचाने के लिए ऐसा कुछ करना पड़ेगा तो अपनी जान की भी हम बाजी लगाने के लिए तैयार हैं। तो ये कविता लिखी है एच एन चतो चट्टोपाध्याय ने, ठीक है। तो I hope ये आपको समझ आ गई होगी, छोटी सी पोइम थी देशभक्ति को लेकर के, झंडे को लेकर के। तो इसके वर्ड मीनिंग्स जल्दी से कर लेते हैं, क्या है। ट्रिम्फियल आर्क क्या होता है? विजय द्वार। ट्रिम्फियल आर्क क्या होता है? विजय द्वार, यानी कि जीत के विजय द्वार कोई हो, ठीक है। The gate of victory at erected to welcome the victorious army, ठीक है, जो जीती हुई जो सेना है उसके लिए विजय द्वार खुल जाते हैं अपने आप, ठीक है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्या है, no foolish error. No foolish error का मतलब क्या है? No foolish error charts, their military plans and charts are free from errors. Free from errors होते हैं जो त्रुटियां या कोई गलतियां होती हैं, तो उनकी जो मिलिट्री के प्लान है, हमारी जो मिलिट्री के प्लान है वो बिना किसी गलती के बिल्कुल तैयार हैं, बिल्कुल सही हैं, ठीक है। तो इसका आपने लिखना है यहाँ पे त्रुटि रहित योजना, ठीक है, इसका ये हिंदी लिखना है आपने ये, ओके। नेक्स्ट देखते हैं मैलिस। मैलिस होता है इल विल, यानी कि दुर्भावना कह लीजिए, या फिर आप ऊपर में जो लिखा हुआ ये बुरी भावना, जिस व्यक्ति की बुरी भावना होती है उसको बोलते हैं मैलिस। इसके मन में मैलिस है, यानी कि बुरी भावना है इसके मन में, ठीक है। तो यहाँ पे बुरी भावना इसका वर्ड मीनिंग हो जाएगा हिंदी में। ये छोड़ देना आपको, ये नहीं करना है, ब्रुक नो हेटेड, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं हम, नेक्स्ट क्या है, मॉर्निंग स्प्लेंडर। मॉर्निंग स्प्लेंडर क्या होता है? The glorious rays of morning sun, यानी कि सुबह की किरणें। तो यहाँ पे क्या लिखना है आपको, सुबह की शानदार किरणें, ये इसका हिंदी में आपको लिखना है इसका। To the darkest cloud defying our national flag is challenging every difficult difficulty और disaster that might come in our way. तो इसका सिंपल सा आपने हिंदी में क्या लिख लेना है, हर बाधा पर विजय हम पाएंगे, ठीक है। तो इसका सिर्फ इतना लिख लेना, हर बाधा पर विजय, यानी कि हर परेशानी पे या हर कठिनाई पे विजय हमें मिलेगी। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, अपहोल्डर्स ऑफ द ट्रूथ.
The jawan stands for defence of truthfulness, righteousness and their country's honour. तो सिर्फ आपको इसमें कितना लिख लेना है, शौर्य और सत्य, बस इसका ये मीनिंग आपने लिख लेना है। एमसीक्यू एक बार देख लेते हैं जल्दी से। एमसीक्यू में क्या दिया हुआ है, पहला क्वेश्चन देखिए जरा। At what time is the song being sung, कि किस समय पे ये जो गीत है ये गाया जाता है जिसकी आप बात कर रहे थे अभी। In the morning, in the noon, in the evening, none of this. तो यहाँ पे इसका आंसर क्या आएगा, इन द मॉर्निंग। सुबह की जब पहली किरण सूरज की गिरती है उसी वक्त ये जो गीत गाया जाता है। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन क्या है, how much are the jawans confident about their military plans and charts. तो ये पूछ रहा है कि जवान जो हैं यानी कि जो आर्मी के जो लोग हैं वो कितने कॉन्फिडेंट है, कितने, अ, मतलब कि उन्हें विश्वास है अपने प्लान पे। इसमें ऑप्शन क्या दिया है, दे आर डाउटफुल, उन्हें शक है, दे आर लिटिल कॉन्फिडेंट, बहुत कम विश्वास है उन्हें, दे आर वेरी कॉन्फिडेंट, बहुत ज़्यादा विश्वास है उन्हें, नन ऑफ दिस, कोई भी नहीं। तो इसका आंसर हम क्या लिख देंगे, दे आर वेरी कॉन्फिडेंट, उन्हें पूर्ण रूप से पक्का विश्वास है, बहुत विश्वास है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट देख लेते हैं, What feeling do the jawans have when they see the rays of morning sun falling on their flag. तो जवान्स यानी कि सेना के जो लोग हैं उनके मन में कैसी भावना आती है जब सूरज की पहली किरण उस झंडे पर पड़ती है, कैसी भावना आती है? मैलिस, दुर्भावना आती है, बुरी भावना आती है, जॉयफुल, अच्छी भावना आती है, हेटर्ड, नफरत आती है, नन ऑफ दीज, कुछ भी नहीं। तो इसका आंसर हम क्या लिखेंगे, सी ऑप्शन लिख देंगे, जॉयफुल, अच्छी भावना आती है, खुशी की भावना आती है। तो ये थे इसके एमसीक्यूज और आपको इसके वर्ड मीनिंग्स अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लेने हैं, ठीक है। और इसके क्वेश्चन आंसर्स हम जो है अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसके क्वेश्चन आंसर जो है पूरे करवा दूंगा मैं आपको अगली वीडियो में, ओके।